Hello everyone, I am Aman from team Wanner Sala और मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप पार्कूर कहां से स्टार्ट कर सकते हैं अगर आप एक absolute beginner है पार्कूर है क्या? पार्कूर का definition क्या है? पार्कूर का definition है आप एक जगह से दूसरे जगह सबसे best तरीका सबसे efficient तरीके से जाते हैं through rolling, climbing, leaping, jumping, diving and running as well हो सकता है मैं कुछ elements बताना आपको भूल गया हूँ but important क्या है वो बताना जरूरी है important यह है कि मैं आपको कुछ ऐसा बताऊंगा जिससे आपकी पार्कूर जर्नी स्टार्ट हो जाएगी और आप move करना स्टार्ट कर देंगे तो इस वीडियो में जो आपने मुझे करते हुए देखा अगर आप यह सोच रहोंगे कि यह कैसे किया मैंने बहुत basic से इसकी training करी है तब जाके मैं इसको attempt कर रहा हूँ हो सकता है कि इसको attempt करने में आपको चोट लग सकते हैं injury हो सकते हैं इंसान तो गलतियों का पुतला है वो करेगा गलती बट तब आप mistake नहीं करेंगे जब आप basic routine को बहुत अच्छे से follow करेंगे जो कि मैं करता हूँ तो आप याद कीजिए याद तो आप कर नहीं पाएंगे क्योंकि आप तो बेवी थे हम भी बेवी थे तो just imagine कीजिए कि एक बेवी है तो बेवी पहले ground पे घिसकता है फिर वो crawling के mode में आता है crawling के mode में फिर किसी खंबे या कुरसी या डंडे को पकड़ के वो खरा होता है फिर इसके सहारे चलता है फिर वो running, walking, jogging सब कुछ करना सीखता है तो ये सारे basic movement ground से होके दीरे दीरे आप देख पाएं जो आपने वीडियो में देखा था वो यही था मैंने वीडियो के starting में आप से promise किया था कि मैं आपकी parkour की journey को start करूँगा बट आप जानते होंगे कि आपकी journey already start है क्योंकि मैं जो अभी एक movement बताने वाला हूँ वो already आप लोग कर चुके हैं वो करते हुए ही बड़े हुए है तो मैं आपको शिखाने जा रहा हूँ crawling crawling मैं आपको बस revisit करना है जो बचपन में आपने crawling किया था same crawling अभी करना है अब इस crawling में आप देखेंगे कि इसके फाइदे क्या है इसमें आपके quadriceps muscle ankle, calf, core, chest, shoulder, forearm, wrist, neck muscle सब कुछ यूज हो रहा है जब आप इस movement को लगातार practice करेंगे तो आपकी जो body awareness है जो एक normal movement चाहिए body को वो इसी crawling से ही मिल जाएगा और आप देखेंगे 15 दिनों के बाद आप बहुत अच्छे से crawling करना सीख जाएंगे और इस crawling की वज़ा से आपके movement में बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है crawling movement के तो ऐसे बहुत सारे फायदे हैं बट मैं आपको चार elements ऐसा बताऊंगा जिसको आप practice करेंगे और feel भी करेंगे पहला आपका awareness, impact, control and balance ये चार आप crawling में बहुत अच्छे से feel कर पाएंगे इसको आप 15 दिन practice करके देखिए नेक्स्ट वीडियो में ये जो चार elements मैंने आपको बताएं वो हम in depth में आपको share करने वाले हैं बहुत बहुत thank you आपको वानर साला को support करने के लिए वानर साला के वीडियो देखने के लिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में till then keep learning, keep moving, keep exploring